हेलो एवरीवन तो हम कर रहे थे लोरेंज ट्रांसफॉर्मेशन। इसके लिए हमने ट्रांसफॉर्मेशन इक्वेशन लिखी थी, उनको प्रूव करनी थी। ट्रांसफॉर्मेशन इक्वेशन क्या क्या थी? एक्स प्राइम क्या था? Alpha x plus beta t, y prime equal to y, z prime equal to z और t prime equal to gamma x plus delta t थी। ठीक है, तो x prime, y prime, z prime और टी प्राइम हमारे पास ये थे। अब इसमें करना क्या था, हम लेके क्या चल रहे थे? ये हमारा एस फ्रेम है, एक्स डायरेक्शन वाई डायरेक्शन, ठीक है। ये एस प्राइम फ्रेम है, ये एस फ्रेम है, ठीक है, ये X Y, O prime O, ठीक है, ये कंडीशन है। या फिर इसको मान सकते हैं हम, जो एक्सिस है ये एक्स प्राइम हो गया हमारा, इसको ना मान के हमें ओ प्राइम इसको मान रहे हैं, ये वाई प्राइम हो गया, ठीक है, ये एक्स वाई हो गया, ठीक है, प्लस एक्स डायरेक्शन में गति कर रहा था। ये हमने कल देखी थी ये घटना कि एस प्राइम फ्रेम एस के रेस्पेक्ट में, एस फ्रेम के रेस्पेक्ट में प्लस एक्स डायरेक्शन में मोशन कर रहा था। अब इसमें हमें निकालना क्या है, ये जो कांस्टेंट है अल्फा बीटा गामा डेल्टा की वैल्यू हमें निकालनी है। फिर हम अल्फा बीटा गामा डेल्टा की वैल्यू हम इन इक्वेशन में पुट करेंगे, फिर देखेंगे कि हमारे जो ट्रांसफॉर्मेशन इक्वेशन सही है या फिर गलत है। सबसे पहले हमने गैलीलियन ट्रांसफॉर्मेशन रखे, उसमें जो x square plus y square plus z square minus c square t square equal to zero था, इसमें पहले हमने गैलीलियन ट्रांसफॉर्मेशन से लिखे। गैलीलियन ट्रांसफॉर्मेशन सही सिद्ध नहीं हो रहा था, उसमें कुछ हमें एक्स्ट्रा टर्म मिल रही थी, इस वजह से हमने अपनी तरफ से जो ट्रांसफॉर्मेशन इक्वेशन बनाई है, जो ये निम्न है, इनमें हमें अल्फा बीटा गामा और डेल्टा की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। तो हम करते हैं, तो हम मानते हैं जो एस फ्रेम है वो जो हमारा मानते हैं कि प्रेक्षक ऑब्जर्वर यहाँ स्थित है, ठीक है। उसके लिए हम देखें कि इसके सापेक्ष में हम देखते हैं जो एस प्राइम फ्रेम है प्लस एक्स डायरेक्शन में गति करता हुआ दिखाई देता है, ठीक है। एक कंडीशन होती है, केस फर्स्ट होता है। केस फर्स्ट में हम क्या लेंगे, जब x prime equal to zero, ठीक है, ध्यान रखना, उस time x prime equal to zero है, उस time d x by d t हमारा होगा वो v velocity, v के बराबर होगा, ठीक है। एक्स प्राइम जीरो मतलब जो एक्स प्राइम है वो जीरो होगा, इसके ऊपर ही होगा, ठीक है। उस टाइम जो प्रेक्षक ओ प्राइम जो ये ओ प्राइम ये ऑब्जर्वर है, इसके सापेक्ष velocity dx by D T क्या होगी? We. Clear यहाँ तक? अब नेक्स्ट हम करें इक्वेशन, इनको अलग अलग मान लें, one two three and fourth. ठीक है, केस फर्स्ट लिया आपने जब x prime equal to zero, इस कंडीशन में हम इक्वेशन फर्स्ट से बाई इक्वेशन वन, ठीक है, तो x prime equal to alpha x plus beta t. X prime को क्या माना हमने? Zero, alpha x plus beta t. इसका हम टी के रेस्पेक्ट में हम इसका डिफ्रेंशिएशन करते हैं, तो अल्फा इसका वन हो जाएगा plus alpha d x by d t plus beta. ठीक है, यहाँ से हम देखें तो d x by d t क्या आ गया? माइनस बीटा बाई अल्फा, और d x by d t क्या होता है? वी। ठीक है, इक्वल टू we. यहाँ से अगर बीटा देखें माइनस अल्फा वी, ये इक्वेशन हमारी फाइव आया समझ। क्या किया हमने केस फर्स्ट में? एक्स प्राइम को हमने जीरो लिया, एक्स प्राइम जीरो जो हमारा ओ प्रेक्षक है मतलब ऑब्जर्वर है वो ओ, ओ के ऊपर है और उसके सापेक्ष जो उसकी रेस्पेक्ट में वेलोसिटी we है। अब इक्वेशन फर्स्ट है, इसका हमने यहाँ एक्स प्राइम के इक्वल टू जीरो रखा और टी की रेस्पेक्ट में इसका डिफ्रेंशिएशन किया तो हमारे पास बीटा की वैल्यू माइनस अल्फा वी आई। ठीक है, अब केस सेकंड है। केस सेकंड में हम क्या करते हैं कि इसमें x बराबर जीरो लेते हैं। x बराबर जीरो लेंगे तो इस कंडीशन में जो ये हमारा फ्रेम ऑफ रेफरेंस है माइनस वी वेलोसिटी से गति करता हुआ नजर आएगा। ठीक है, तो x इक्वल टू जीरो है, इस कंडीशन में dx by dt होगा वो minus v, dx prime dt prime होगा माइनस v। इसके रेस्पेक्ट में अगर हम इस फ्रेम ऑफ रेफरेंस को देखते हैं तो एक बार देखना इधर क्या होता है हमारा नेगेटिव, इधर पॉजिटिव। तो इसके रेस्पेक्ट में अगर हम इसको देख रहे हैं तो ये नेगेटिव डायरेक्शन में we velocity से मोशन कर रहा है, तो dx prime by dt prime v हो जाएगा, माइनस we हो जाएगा, और x हम जीरो मान रहे हैं। और इसकी रेस्पेक्ट में अगर हम x प्राइम को जीरो माने तो इसकी रेस्पेक्ट में ये पॉजिटिव साइड है तो पॉजिटिव we आएगा। क्लियर। अब हम इक्वेशन, जो इक्वेशन हमारी फोर्थ है इसमें हम वैल्यू पुट करते हैं। वैल्यू पुट करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, टी प्राइम, हमने x को जीरो माना है, ठीक है, तो x को हम यहाँ जीरो पुट करें पहले इक्वेशन फ़र्स्ट में करते हैं सॉरी फोर्थ में पहले फ़र्स्ट में करेंगे, ज़्यादा ईजी रहेगा। कर कोई सा भी सकते हैं, ठीक है, दोनों करेंगे। तो इसमें अगर हम ये वैल्यू पुट करें एक्स की जगह ज़ीरो पुट करें तो हमारे पास एक्स प्राइम क्या आ गया बीटा टी ठीक है एक्स की वैल्यू हम ज़ीरो पुट करें सेकंड केस के अकॉर्डिंग तो हमारे पास एक्स प्राइम क्या आ गया बीटा टी इसी प्रकार हम अगर फोर्थ इक्वेशन यूज़ करें एक्स की जगह हम ज़ीरो पुट करें तो टी प्राइम क्या आ गया डेल्टा टी ठीक है, यहाँ से अगर हम इसका रेशियो लें x prime upon t prime तो क्या आ गया? Beta t upon delta t. तो यहाँ से हमें क्या मिला? यहाँ देख लो साइड में, जो x prime by t prime हमारे पास क्या आया? बीटा बाई डेल्टा। अगर हम इसका अब डिफ्रेंशिएशन करें तो d x prime by d t prime upon beta by delta, ये क्या है? माइनस we तो बीटा क्या आ गया? इसको अगर मल्टीप्लाई करें तो माइनस वी डेल्टा या फिर बीटा बराबर माइनस डेल्टा वी. ये इक्वेशन हमारी सिक्स मान लो। बीटा की दो वैल्यू हमारे पास आ गई, beta equal to minus alpha v, beta equal to minus delta v. अगर इन दोनों इक्वेशन से देखें तो हम equation by equation fifth and sixth इससे देखें तो क्या वैल्यू हमारे पास आती है? बीटा की दोनों वैल्यू को बराबर करेंगे तो delta oh sorry alpha equal to delta. ये इक्वेशन हमारी सेवन आ गई, ठीक है? यहाँ तक क्लियर। अब तुम एक चीज ध्यान रखना, कुछ बुक में जो हमने ये ट्रांसफॉर्मेशन इक्वेशन ली, कुछ बुक में यहाँ delta x plus gamma t कर रखा है, ठीक है? मैंने यहाँ gamma x plus delta t लिया है, ठीक है? तो इस चीज का ध्यान रखना तुम्हें कि जिस तरीके से हमने अगर यहाँ पर हम gamma t plus delta x लेते तो इसकी जगह गामा आ जाता, ठीक है? यहाँ क्या आता, जो टी के साथ होगा वो आ जाता। तो कुछ बुक में यहाँ इनका रिप्लेसमेंट हो सकता है, ये जो कांस्टेंट है ये चेंज हो सकते हैं, तो तुम इस चीज का ध्यान रखना। तो इक्वेशन सेवन तक आपको समझ में आ गया होगा। कल इसको नेक्स्ट करते हैं। Okay, bye bye.